ओम श्री गणेशाय नमः। जय भोलेनाथ, जय Shiv Shakti। Welcome back to our channel. आज हम एक वीकली रीडिंग करने जा रहे हैं फॉर the Gemini sign, यानी कि मिथुन राशि के लिए, जिसमें हम देखेंगे कि आने वाला ये जो हफ्ता है आप सब लोगों के लिए क्या चेंजेस लेके आ रहा है। ये एक जनरल रीडिंग है और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आ रहे हैं, welcome you. Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और बाकी की जो डिटेल्स हैं अपॉइंटमेंट के लिए वो ऊपर स्क्रीन पर आ रही हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। डेली tarot reading के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो चलिए देख लेते हैं GEMINI क्या एनर्जी रहने वाली है फॉर द कमिंग वीक। ओह, सो हमारे पास आर्केंजल यहाँ पे सॉरी एरियल है, इसका मतलब ये है स्ट्रेंथ, करेज, फायर एनर्जी बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है GEMINI आपके लिए। It's about stepping into your power zone, you know, and you may feel very, you know, like inside out आप अट्रैक्टिव अपने आप को, you know, like doing things that make you attracted, like लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट हो सकते हैं एंड you are, आप अपनी पावर में आ रहे हैं, बीइंग स्ट्रॉन्ग, ऐसी वाली एनर्जी हमें आ रही है। Okay, one more card is coming, community. Okay, तो कुछ अच्छा हो सकता है, ऑस्पिशियस हो सकता है और मे बी कि कम्युनिटी, अपनी ही कम्युनिटी इन द सेंस कि मतलब आप कनेक्ट uh, कर रहे हैं विद पीपल और सिचुएशन, you know, लोगों के साथ या लाइक माइंडेड पीपल जैसे हम कहते हैं, वो एनर्जी हमें दिखाई दे रही है। चलिए आगे देख लेते हैं अभी सिचुएशन क्या है। लव लाइफ की अगर बात करें तो क्या सिचुएशन है। ओह, तो यहाँ पे कुछ एंडिंग हुई है या हो सकता है कि you are going through a rough phase, ठीक है, स्टिल आप अनश्योर हैं, अनडिसाइडेड हैं, अभी आपका जो सिचुएशन ऐसा है, ठीक है, कि किस क्या चूज़ करें, बट डीप डाउन आपको ये एहसास है कि कहीं ना कहीं आपके लिए कोई बना है। अगेन हमारे पास स्ट्रेंथ कार्ड आया है, इसका मतलब है कि आ, आप अपनी पावर में, अपनी जोन में हैं, लेकिन ये जो रिलेशनशिप है जिससे भी आप डील कर रहे थे, it's like a stuck situation, ठीक है। So don't expect too much, खुद से एक्सपेक्टेशंस रखिए। और आपके मन में बहुत ज़्यादा लाइक ऐसा लगता है कि देयर इज़ समबडी, आपकी एनर्जी में कोई है जिनको आप फील कर सकते हैं बहुत ज़्यादा, a soulmate connection. On the other hand आपके जो पार्टनर हैं, हाँ ऑफ कोर्स हो सकते हैं पाइसिस या वाटर एनर्जी, ठीक है, और <clears throat> fire energy of course. So sun, that means this person is like, या तो हो सकता है ये मैरिड है, ओके, uh, मतलब दे हैव अ फैमिली, तो ये आपसे क्या चाहते हैं? Okay, so I think they want you to chase them. वो चाहते हैं कि आप उनको चेस करें या वो चाहते हैं कि आप उनको क्लैरिटी दें, ठीक है, या क्लियर हों बातें। That kind of energy we are getting. और मे बी कम्युनिकेट करना चाहते हैं, तो ये किस और बढ़ रहा है रिलेशनशिप। मुझे ऐसा लगता है एक डिस्टेंस दिखाई दे रहा है between both of you okay एक वो साइलेंट एनर्जी दिखाई दे रही है आप लोगों के बीच में। ऐसा लगता है कि अंदर ही अंदर आप लोग कमिटेड थे बट now एक डिस्टेंस दिखाई दे रहा है आप दोनों के बीच में, ठीक है? एक क्लोज्ड ऑफ एनर्जी है। चलिए और देखते हैं। GEMINI ये जो रिलेशन रोमांटिक फीलिंग्स का कार्ड आ रहा है, इसका मतलब है कि आप लोग कनेक्टेड थे, आप लोग you know एक दूसरे से बहुत ज़्यादा you know lot of romantic feelings. Again हमारे पास हीलिंग, बहुत सारे कार्ड्स आ रहे हैं, हीलिंग फैमिली इश्यूज़ का कार्ड आ रहा है। तो इश्यूज़ तो हैं इस रिलेशनशिप में, क्लियर रिलेशनशिप नहीं है अगर मैं कहूँ, clean and healthy no. Pay attention to the red flags of course. तो ये पर्सन आपकी लाइफ में आते हैं, मुझे ऐसा लगता है जब इनको ऐसा लगता है कि they are romantically you know, और फिर ये पर्सन चले जाते हैं, ऑन ऑफ ऑन ऑफ चलता रहता है। बट I think यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है कि एक फीलिंग ऑफ डिसकंटेंटमेंट है और जो अपनी पावर में आप आ रहे हैं, और ये अच्छी बात है GEMINI कि आप अपनी पावर में आ रहे हैं। सो क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? देखिए हमारे पास यहाँ पे रिलीज़ your ex का कार्ड आ रहा है। सो अगर जो लोग भी हैं किसी टॉक्सिक कनेक्शन में, ठीक है, सिंगल है, लव कनेक्शन है, और अगर आप किसी टॉक्सिक कनेक्शन में हैं तो रिलीज़ your ex, या फिर आपके पार्टनर को अपने, अगर वो किसी के साथ डील कर रहे हैं तो उनको उस रिलेशनशिप को गिव अप करके यहाँ आपकी तरफ आना पड़ेगा। दो बातें हैं, ठीक है, क्योंकि रेड फ्लैग्स तो हैं इस कनेक्शन में। तो दो बातें हैं, या तो आपको एक्स को छोड़ना होगा और आगे मूव फॉरवर्ड करना होगा अगर टॉक्सिक कनेक्शन है, या फिर आपके पार्टनर किसी ऐसी सिचुएशन में है, थर्ड पार्टी सिचुएशन डील कर रहे हैं, तो उसमें से बाहर निकलना होगा। न्यू लव का कार्ड आ रहा है ऑफ कोर्स, तो इसका मतलब है you need to free yourself first. और जो लोग सिंगल्स भी हैं उनके लिए भी हमारे पास एक न्यू लव, ठीक है, तो पास्ट एनर्जी में से बाहर निकल जाइए। अगर आप पास्ट ट्रॉमास में हैं या कुछ भी है तो उसमें से बाहर निकल जाइए। अब वक्त आ चुका है कि आप आगे की तरफ बढ़ें और या एक नए नज़रिए से आप रिलेशनशिप को एक नया मोड़ दीजिए, ठीक है ना। पास्ट अगर मतलब उसमें ही रहेंगे, पास्ट तरीकों से रिलेशनशिप हैंडल नहीं होगा। मान लीजिए पास्ट की बातें को रेतते रहेंगे, या it's time to clear energy, ठीक है, तो वो चीज़ है। चलिए अब हम GEMINI के करियर की बात करेंगे कि ये हफ्ता कैसा रहेगा। ओके, ये फोर ऑफ कप्स एनर्जी आ रही है, इसका मतलब ये होता है कि three of pentacles. I think it's about an opportunity, ठीक है। uh, हो सकता है आपको इस हफ्ते सक्सेस मिले, आप कुछ प्रॉब्लम्स में से निकल रहे हैं and you may feel successful, ठीक है। हो सकता है कि चीज़ें लाइक uh, स्टार्टअप हो suddenly you know you may feel कि नहीं अब आगे बढ़ने का वक्त है और you may feel happy और you may feel content और आप हैप्पी फील कर सकते हैं। तो ये जो हफ्ता है मुझे लगता है कि it's about अपने जोन में आ रहे हैं, अप, अपने लिए कुछ कर रहे हैं या maybe connecting to lot of people या हो सकता है क्रिएटिव हो रहे हैं, ठीक है। सो ये चीज़ें हमें दिखाई दे रही हैं GEMINI के लिए, लाइक डूइंग थिंग्स, अपनी पावर में स्टेप अप करना कि नहीं हो सकता है लेटली आप अपने काम को टाइम नहीं दे पा रहे थे, बट now ये जो हफ्ता है कि आप उसको टाइम दे रहे हैं, you are like you know pushing yourself कि नहीं आप ये कर सकते हैं। चलिए, तो ऐसी एनर्जी हमें दिखाई दे रही है GEMINI के लिए। क्या गाइडेंस है, what guidance do we have? Guidance ये है कि रिसेप्टिव रहिए, हैप्पी रहिए, ठीक है, और पेशेंस रखिए। Being receptive while keep patience. देखिए uh, एक प्रेग्नेंट वुमेन है, ठीक है, उसको पता है कि कुछ अच्छा होने वाला है, पॉजिटिव होने वाला है because she is pregnant, ठीक है, लेकिन पेशेंस तो रखना होगा क्योंकि जो प्रकृ-, प्रकृति ने जो रखा है नियम वो तो होना है। अगर नौ महीने एक बच्चे के जन्म को लगते हैं तो वो लगते हैं, ठीक है, लेकिन it's about keeping patience, ठीक है ना, जो चीज़ है इट्स, तो इसका मतलब ये है कि डिवाइन टाइमिंग। तो अगर आप सप्रेस्ड रहेंगे, अगर आप बर्डन कैरी करेंगे, अगर आप प्रेशराइज्ड होंगे तो कुछ होगा नहीं, ठीक है, अल्टीमेटली आप अपने आप को ही हार्म कर रहे हैं। तो ये चीज़ बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है यहाँ पे। So this is what we are getting for all you people. I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो और हमें कमेंट करके बताइए कैसी लगी। मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम, टेक केयर।